सरकार के मंत्री ही अपने सरपंचों की बात सरकार तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं, समाजसेवी नवीन जयहिंद ने panchkula में कहा। हरियाणा में ई टेंडरिंग के विरोध में चंडीगढ़ कूच करने जा रहे सरपंचों को नवीन जयहिंद ने भी समर्थन दिया। सरपंचों के समर्थन में नवीन जयहिंद भी panchkula पहुंचे, जहां पुलिस ने उन्हें रोक दिया। इस दौरान पुलिस द्वारा लगाए गए बैरिकेड्स पर सरपंच चढ़ गए। पुलिस ने उन्हें रोकने के लिए हल्के बल का प्रयोग भी किया, जिससे पुलिस और प्रदर्शनकारी सरपंचों के बीच धक्का मुक्की भी हुई। प्रदर्शन में महिलाएं भी शामिल रहीं। समाजसेवी नवीन जयहिंद के साथ सरपंचों सीएम आवास घेरने के लिए पहुंचे थे, लेकिन panchkula में ही पुलिस ने बैरिकेड्स लगाकर सरपंचों को रोक दिया। हल्की झड़प के बाद पुलिस ने सरपंचों पर लाठीचार्ज कर दिया। पुलिस के द्वारा panchkula चंडीगढ़ बॉर्डर पर रोके जाने के बाद सरपंच धरने पर बैठ गए थे। समाजसेवी नवीन जयहिंद ने कहा कि सरकार के मंत्री अपने सरपंचों की बात सरकार तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं। जयहिंद ने कहा कि सरपंच गांव का मुख्यमंत्री होता है और जब उसके पास बजट ही नहीं होगा तो वह गांव का विकास किस तरह से करवाएंगे। पुलिस द्वारा लाठियां भांजने के बाद सरपंच धरने पर बैठ गए, जिसके बाद सरकार से वार्ता का दौर शुरू हुआ, लेकिन वार्ता के दौरान बात नहीं बन सकी, जिसके बाद एक बार फिर से पुलिस ने सरपंचों पर लाठीचार्ज किया। इस दौरान लगभग 30 से 50 सरपंचों को गंभीर चोटें आई हैं। पुलिस ने वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया। एक सरपंच को गंभीर चोटें आई हैं, जिसे नवीन जयहिंद तुरंत हॉस्पिटल लेकर पहुंचे थे।